हेलो एवरीवन, सो इस वीडियो में हम बात करेंगे angela yu के web development boot camp course के बारे में। तो मैंने इस कोर्स का रिव्यू किया था ऑलरेडी, जिसकी लिंक आ रही होगी आई बटन के ऊपर। बट इस वीडियो में मैं दोबारा इस कोर्स का रिव्यू नहीं कर रहा हूँ। मैं इस कोर्स में आपको बताने जा रहा हूँ कि आपको क्या रोड मैप फॉलो करना चाहिए या किस तरीके से आपको फॉलो करना चाहिए, तो आप इस कोर्स को अच्छे से एक अच्छे से कंप्लीट कर पाएँ और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा हंड्रेड परसेंट चीज़ें गेन कर सकें, ठीक है। क्योंकि ऑलरेडी मैंने इसकी वीडियो बनाई थी, उसमें काफ़ी सारे डाउट्स वगैरह आए थे, तो उसको क्लियर करने के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। इस, अगर आप इस वीडियो को देखोगे तो डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा क्लैरिटी मिल जाएगी इस कोर्स के साथ, ठीक है। तो चालू करते हैं फटाफट से और इस वीडियो को थोड़ा शॉर्ट सी शॉर्ट में ही रखेंगे। तो बेसिकली दो टाइप के लिए हम ये कोर्स परचेज कर सकते हैं। फर्स्ट कंडीशन, अगर आप चाहते हो अगर आप चाहते हो अपने जॉब इंटरव्यू को क्रैक करना, दो कंडीशन होंगी जब आप ये वाले कोर्स को लोगे कि आप जॉब इंटरव्यू को क्रैक करना चाहते हो, आप क्या बनना चाहते हो, वेब डेवलपर, ठीक है, या आप फ्रीलांसिंग करना चाहते हो, ठीक है। पहली कंडीशन तो ये हो गई कि आप वेब डेवलपर बनना चाहते हो, जॉब इंटरव्यू क्रैक करना चाहते हो, वेब डेवलपर, फ्रीलांसिंग जो भी है। दूसरी कंडीशन होगी कि आपको केवल web development के Projects चाहिए रेज्यूम में, ठीक है। ये दो कंडीशन होती है जब आप सीखते हो, आपको अपने सीवी में Projects चाहिए web development के। तो इन दो कंडीशन के बेस पर आप क्या करोगे कि इस कोर्स को परचेज करोगे, ठीक है। तो मैं दोनों सिनेरियोज लेके चलूँगा, आप अपने हिसाब से फिट कर लेना। तो चालू मैं करता हूँ फटाफट से। तो इस कोर्स में चालू होता है फ्रंट एंड web development से। तो दोनों ही कंडीशन में, अगर आप चाहे job चाहिए हो चाहे आपको प्रोजेक्ट बनाना हो, दोनों ही कंडीशन में आपको इसके अलावा किसी और रिसोर्स से सीखने की ज़रूरत नहीं है। फ्रंट एंड डेवलपमेंट, जिसमें आ गया आपका H T M L, C S S, Bootstrap और जावा स्क्रिप्ट की मैं बात करूंगा। केवल मैं यहाँ तक बात कर रहा हूँ बूटस्ट्रैप तक की। एच टी एम एल आप सीखो एंजेला के कोर्स से, सी एस एस भी सीखो और बूटस्ट्रैप भी सीखो, ठीक है। उसके साथ ही मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि रिस्पॉन्सिव वेब डिज़ाइन एक बहुत बड़ी चीज़ है। तो रिस्पॉन्सिव वेब डिज़ाइन अगर अ, मैं ये कहूँगा उसके लिए आपको मास्टरी करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है, नहीं कर पाते हम उसकी मास्टरी, काफ़ी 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 बड़े बड़े एक्सपर्ट्स भी मास्टरी नहीं कर पाते। तो वो इस कोर्स में आपको हल्का कम ही मिलेगा रिस्पॉन्सिव वेब डिज़ाइन का पोर्शन, जिसमें आपको थोड़ा बहुत सिखाया जाएगा। तब भी अगर आप जाना चाहते हो रिस्पॉन्सिव वेब डिज़ाइन अच्छे से सीखना चाहते हो, तो मैं आपको दो रिसोर्स दे रहा हूँ। ट्यूटोरियल्स पॉइंट पे C S C S S responsive ये वाला आपको वेब पेज मिलेगा, जिसमें पूरा डॉक्यूमेंटेशन है सी एस एस के बारे में, ठीक है। तो अगर आप काफ़ी ज़्यादा डीप डाइव में जाना चाहते हो रिस्पॉन्सिव वेब डिज़ाइन, सपोज अगर आपको फ्रीलांसिंग वगैरह करनी है तो आपके लिए सीखना काफ़ी ज़रूरी है, तो आप इस रिसोर्स को फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ है C S S responsive web design, आप जाके पूरी चीज़ आप पढ़ सकते हो कि आपको क्या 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 करना है, पूरा डॉक्यूमेंटेशन विथ कोड दिया गया है, मीडिया क्वेरीज वगैरह सब डिटेल में इसमें समझाई हुई है। दूसरा रिसोर्स मैं कह रहा हूँ ये वाली YouTube video introduction to responsive web design H T M L and C S S tutorial. तो ये वाली एक वीडियो है फ्री कोड कैंप के ऊपर, आप इसको फॉलो कर सकते हो, काफ़ी अच्छी वीडियो है। तो इसमें भी आपको कुछ कुछ रिस्पॉन्सिव web development की चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है।
तो ये मैंने यहाँ तक का आपको बता दिया। अब उसके बाद बात करते हैं जावास्क्रिप्ट की। दोनों ही कंडीशन में नहीं कहूँगा मैं, मैं कहूँगा अगर आपको Projects बनाने हैं सीवी में मेंशन करने के लिए तो आपकी बेसिक जावास्क्रिप्ट चल जाएगी, which is okay in the angela yu course, ठीक है। angela yu को कोर्स से आपने जावास्क्रिप्ट पढ़ी, बेसिक जावास्क्रिप्ट आपके Projects के हिसाब से ठीक है, तब भी मैं कहूँगा जावास्क्रिप्ट सीखना इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हमेशा आपका साथ देगी। तो आपको जावास्क्रिप्ट सीखना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप web development की फील्ड में जाना चाह रहे हो तो। तो मैं कहूँगा अलॉन्ग विद दिस कोर्स आप कुछ रिसोर्स फॉलो कर सकते हो, जैसे ये हो गया कोड विथ हैरी की जावास्क्रिप्ट ट्यूटोरियल्स की प्लेलिस्ट, आप इसको फॉलो कर लो, जावास्क्रिप्ट आपकी बिल्कुल कड़क हो जाएगी, काफ़ी अच्छी हो जाएगी, ठीक है। अगर आप Projects वगैरह कर रहे हो तो आपको इतना डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको केवल हैंड्स ऑन अच्छे से आना चाहिए, तो वो एंजेला यू के कोर्स में ठीक है, लेकिन आप थोड़ा बहुत, अ, बीस पच्चीस वीडियो इस प्लेलिस्ट की कर सकते हो, जिससे आपका एक क्लैरिटी ज़्यादा अच्छे से हो जाएगी। अगर आप बिल्कुल डीप डाइव जाना चाहते हो जावास्क्रिप्ट में, सपोज अगर आप फ्रीलांसर बनना चाह रहे हो या आप प्रॉपर एक वेब डेवलपर का इंटरव्यू क्रैक करना चाह रहे हो, तो मैं कहूँगा आपको ये दो वीडियोस मैं बता रहा हूँ, आप इनको फॉलो करो और बेहतरीन वीडियोस हैं। एक ही चैनल से, वो है, अ, हर्षित वशिष्ठ।
Question. Would you build a web?
तो हर्षित वशिष्ठ के चैनल से JavaScript beginning to mastery complete tutorial part one, ये लगभग बारह घंटे की वीडियो है। आप सोच सकते हो कितना डीप डाइव में होगा, केवल जावास्क्रिप्ट जावास्क्रिप्ट ग्यारह घंटे आठ मिनट की वीडियो है, आप इसको देखो। और इसी का पार्ट टू भी है जो आठ आवर का है, ये मैंने आपको चैनल बता दिया, Harshit Vashisht JavaScript beginner to mastery complete tutorial part one और पार्ट टू, ये आठ घंटे का है। बिल्कुल आपकी बेसिक से लेके आप जावास्क्रिप्ट के लिए सोचो, आप इंटरव्यू के लिए परफेक्ट रेडी हो जाओगे, परफेक्ट रेडी, आपको कोई रिसोर्स फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, पूरे perfect ready, web development, web developer के अच्छी खासी कंपनी के भी इंटरव्यू के लिए आप रेडी हो जाओगे, ठीक है। बिल्कुल आपको ये फॉलो कर लेनी है चीज़ें, ठीक है। ये सोर्स याद रखिएगा, मैंने आपको वीडियो बता दी, वरना पॉज करके नोट कर लो, ठीक है। उसके बाद ये Projects बताए हैं छोटे मोटे, ये बताए हैं आपकी जावास्क्रिप्ट पे हैंड्स ऑन कराने के लिए या Projects में कैसे अप्लाई करते हैं उनके लिए, तो ये सब ठीक है, ये आप कर सकते हो। फिर, अ, उसके बाद ये सब ठीक है। बैक एंड मैं कहूँगा, बैक एंड एक काफ़ी बड़ी चीज़ है, और बैक एंड में जॉब इंटरव्यूज़ के लिए ज़्यादातर मैंने देखा है कि थियोरेटिकल चीज़ें ज़्यादा पूछी जाती हैं, तो ठीक है, एंजेला यू के कोर्स के हिसाब से ठीक है। मुझे पता है काफ़ी कम है क्योंकि back end is very big portion, लेकिन ठीक है, जॉब इंटरव्यूज़ के हिसाब से भी ठीक है और Projects के हिसाब से भी ठीक है इस कोर्स में, मेरे को ऐसा लगता है, ठीक है, क्योंकि ये ई जी एस वी जी एस अच्छा पढ़ाया गया है, ब्लॉग वेबसाइट वगैरह आपको एक अच्छा आइडिया हो जाएगा, तो आप इससे पढ़ सकते हो, ठीक है, आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। डेटाबेस में मैं ज़रूर कहूँगा, अगर आप एस क्यू एल में डीप डाइव करना चाहते हो तो डब्ल्यू थ्री स्कूल्स, इससे अच्छा रिसोर्स आपको कहीं नहीं मिलेगा एस क्यू एल के लिए। पूरा ये लिखा हुआ है, आपके सारी टॉपिक वाइज टॉपिक लिखे हुए हैं ये। जैसे आपको नल, अ, सिलेक्ट टॉप के बारे में पढ़ना है तो आप इस पर क्लिक कर सकते हो, एग्जाम्पल्स के थ्रू। वो बेहतरीन डॉक्यूमेंटेशन है, मैं भी इसी से पढ़ता हूँ, तो आप बिल्कुल आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा।
अगर आपको मोंगोडीबी पढ़ना है तो आप ट्यूटोरियल्स पॉइंट का ये वाला डॉक्यूमेंटेशन फॉलो कर सकते हो। इसमें डेटा क्रिएशन बहुत बहुत प्यारा डॉक्यूमेंटेशन है यार, मतलब सैल्यूट जो भी डॉक्यूमेंटेशन करता है, बहुत प्यारा डॉक्यूमेंटेशन है। जैसे क्रिएट करना है आपको डेटाबेस, तो आपने क्रिएट डेटाबेस किया और देखो आप एग्जाम्पल्स के साथ पूरा बताया गया है, शॉर्ट एंड क्रिस्प। तो ये आप मोंगोडीबी के लिए फॉलो कर सकते हो। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप डेटाबेस में एक अच्छी नॉलेज लेना चाहते हो तो, for the project, for the interview, दोनों के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। बाकी सब डिप्लॉयमेंट ज़्यादा आपको ज़रूरत नहीं है जानने की, मतलब अगर आप जान लेते हो तो काफ़ी अच्छी बात है, लेकिन इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। आ, मैं कहूँगा Projects को लेके, Projects अगर आप गिटहब पे डाल देते हो अपना, ठीक है, लोकल सर्वर पे डिप्लॉय करने, अगर डिप्लॉय भी करते हो तो काफ़ी काफ़ी अच्छी चीज़ है, वो तो बहुत ही अच्छी चीज़ है अगर आप कर लेते हो। लेकिन मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि मतलब अगर आप पे शॉर्ट टाइम है तो ज़्यादा डीप जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप फ्रीलांसिंग करना चाहते हो, आप डिप्लॉयमेंट अच्छे से सीखो, अच्छे से सीखनी पड़ेगी आपको, और उसके लिए एंजेला यू का कोर्स प्लस आपको कुछ अदर रिसोर्सेज भी फॉलो करने पड़ेंगे, डिपेंड करता है आप कौन से प्लेटफॉर्म पर डिप्लॉय कर रहे हो, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ, हाँ, React JS. React JS is very very important और आपको एंजेला यू के कोर्स के अलावा कहीं और से फॉलो करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पूरा नौ घंटे का ट्यूटोरियल है इसके ऊपर, काफ़ी अच्छा पढ़ाया गया है। अब ओवरऑल ये पढ़ने के बाद अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको करना क्या है। जब आप इतना पूरा कर लेते हो, जितना भी मैंने बताया आपने अपने हिसाब से सुन लिया होगा, आपको क्या करना है, आपको बनाने हैं Projects. और Projects कैसे बनाने हैं, ठीक है, Projects कैसे बनाने हैं, Projects ऐसे बनाने हैं कि ऐसा ना हो कि आप छोटे-छोटे पचास प्रोजेक्ट बना लो, नहीं, एक प्रोजेक्ट बनाओ लेकिन तगड़ा बनाओ। ये नहीं कह रहा मैं एक ही बनाओ, मैंने कह दिया तो ज़्यादा भी बना सकते हो, लेकिन एक बनाओ वो दमदार होना चाहिए। कैसे बनाओगे वो मैं बताता हूँ। देखो, सबसे पहले आप क्या करोगे, H T M L, C S S, JavaScript सबका यूज़ करके, मैं कहूँगा बूटस्ट्रैप यूज़ मत कीजिएगा, ठीक है, इन सब चीज़ों का यूज़ करके सबसे पहले एक रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन बनाओ, ठीक है। ये दोनों के लिए ही बहुत अच्छा है, चाहे आप Projects बना रहे हो चाहे आप जॉब इंटरव्यू कर रहे हो, ठीक है। रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन की एक अच्छी सी वेबसाइट बनाओ, ठीक है। मेक श्योर उसमें जावास्क्रिप्ट के वैलिडेशंस हो, ठीक है, इसके वैलिडेशंस हो, होना चाहिए, ठीक है। उसमें जावास्क्रिप्ट की फंक्शनैलिटी होनी चाहिए। कैसी फंक्शनैलिटी, जैसे कि आप एक ही पेज पे लॉगिन से साइन अप में स्विच कर रहे हो तो वो चेंज हो गया, इस टाइप का, ठीक है। फंक्शनैलिटी इसकी अच्छी होनी चाहिए, इससे मतलब अच्छा खासा जावास्क्रिप्ट यूज़ हो, वनीला जावास्क्रिप्ट, ठीक है। आपका बैकएंड पोर्शन कनेक्ट हो, बैकएंड आपका कनेक्ट होना चाहिए डेटाबेस से, और आप कुछ चीज़ करवाने च-, अ, क-, अ, मतलब आप कुछ करवा रहे हो, डेटा वेटा सेव करवा रहे हो, इतना होना चाहिए। आपका फेसबुक और गूगल से साइन इन होना चाहिए, ठीक है, जो आप सीख जाओगे एंजेला यू के कोर्स में बताया गया है ऑथेंटिकेशन एंड सिक्योरिटी में, ठीक है। रिएक्ट अच्छा खासा यूज़ हुआ होना चाहिए आपका डिज़ाइन वाले पोर्शन में, ठीक है। रिएक्ट का आपने यूज़ किया, जावा स्क्रिप्ट का किया, ठीक है, H T M L C S S का किया, इसका आपका यूज़ अच्छे से होना चाहिए। साथ ही में अगर आप कोई ए पी आई कॉल और दे दो तो आपका प्रोजेक्ट काफ़ी अच्छा हो जाएगा। तो आपको एक वन प्रोजेक्ट बनाना है पूरा आइडिया सोच के, जिसमें ये सारी चीज़ें यूज़ हो सकें after the completion of the course, and then you are good to go, ठीक है। काफ़ी मेरे को डाउट वगैरह इसके रिगार्डिंग आ रहे थे कि कैसे कैसे प्रोजेक्ट को मतलब क्या करें हम, जो भी करें। आई थिंक कुछ मैंने आपको क्लैरिटी दी होगी, ठीक है। सो ऐसा ही कोई दिक्कत नहीं है, इस, अ, हम और भी वीडियो बना सकते हैं कि इस कोर्स को करके हम सीवी कैसे मेंटेन कर सकते हैं, क्या क्या करना चाहिए, सब कुछ। तो वो मैं इस वीडियो में नहीं, आगे मैं कवर कर लूँगा कभी। तो thanks for this video watching, I hope आपको काफ़ी चीज़ें क्लैरिटी हुई होंगी।